गांवों में नई सरकार चुनने के बाद अब नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधियों को अधिकार दिलाने के लिए पहले शपथ ग्रहण समारोह आयोजित किए जा रहे हैं। यह पहला मौका है जब कोरोना काल में नई सरकार के नुमाइंदों को वर्चुअल तरीके से शपथ दिलाई जा रही है। अब हम आपको मछरेहटा ब्लॉक में अब हम आपको मछरेहटा ब्लॉक में वर्चुअली तरीके से नवनिर्वाचित प्रधानों और पंचों के शपथ ग्रहण समारोह के बारे में बताने जा रहे हैं। eye india संवाददाता के अनुसार ब्लॉक में तिहत्तर ग्राम पंचायतें हैं, जिसमें 50 ग्राम पंचायतों में दो दुनी शपथ दिलाई जाएगी, जबकि यहां की 23 ग्राम पंचायतों का कोरम पूरा नहीं हो पाया है। ऐसे में यहां के नवनिर्वाचित प्रधानों को शपथ लेने के लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। 25 मई को पहले दिन 23 ग्राम पंचायतों में जिला कार्यक्रम अधिकारी राज कपूर ने प्रधानों तथा वीडियो एडीओ पंचायत ने वहां के पंचों को वर्चुअली तौर पर पद व गोपनीयता की शपथ दिलाई। जिन 23 ग्राम पंचायतों में प्रधानों ने शपथ ली, उनमें से अनोगी उनमें अनोगी से शिव नारायण, काकोरी से किरण देवी, उत्तर थोक से शांति देवी, बड़रावा से जगदेई, केसरा से विश्राम, राजेपारा से शशि देवी, शाहपुर से संजय सिंह, बेलंदापुर से प्रीति देवी, इटौआ से रहमत अली, फतेहनगर से महेंद्र, सिसेंडी से राजरानी, बारेपारा से जसोदा, बिहट बीरम से प्रताप शेखावत, जटपुरवा से गायत्री, कुनेहटा लच्छी रामपुर से सोबरन, हरपालपुर से रामपति, सेनपुर से पूजा, उमरापुर से मंजू, दलेल नगर से राजेंद्र प्रसाद, जालेपारा से कन्या देवी, गोंडा से केतकी, लहोंगपुर से जयप्रकाश सिंह शामिल हैं। से 27 ग्राम पंचायतों के प्रधानों व पंचों को 26 मई को शपथ दिलाई जाएगी। ताज़ा update के लिए आप जुड़े रहिए हमसे और eye india पर चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.